नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल करेंटपुरी में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे यूपी बीएड एडमिशन 2021 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको फुल डिटेल में बताएंगे कि आखिर फीस है इसकी कितनी पड़ती है यूपी बीएड की, और साथ साथ सरकारी में कितनी पड़ती है, प्राइवेट में कितनी पड़ती है, इनकी अलग अलग बताएंगे। और यहाँ पर स्कॉलरशिप कितनी मिलती है, और बात करेंगे इसकी जो काउंसलिंग फ़ीस है वो क्या है, और काउंसलिंग का प्रोसेस है, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है। और काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट क्या क्या लगते हैं वो भी हम आपको बताएंगे, और काउंसलिंग आपकी कैसे होगी इसके बारे में इस वीडियो में शॉर्ट में बता दूंगा। फिलहाल इसका डिटेल्ड वीडियो मैंने बना रखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। आप चैनल पर विजिट करके भी वो हमारा वीडियो देख सकते हैं, जिसमें आप बारीकी से समझ पाएंगे कि जो काउंसलिंग है आखिर किस आधार पर की जाती है, और जिससे आपको इसकी काउंसलिंग में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारा नया आने वाला वीडियो आपके पास पहुँचे सबसे पहले। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और अगर अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए, इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहला हमारा पॉइंट था कि आखिर फीस कितनी होती है। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज की बता देते हैं कि इसकी फ़ीस कितनी होती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, सबसे पहले जब इसकी काउंसलिंग होगी तब आपके यहाँ पर सत्तावन सौ पचास रुपये मांगे जाएंगे। कॉलेज की तरफ से वैसे कोई भी फीस नहीं होती है। जब आपके प्रैक्टिकल होंगे तो उनमें पैसों का खर्च होगा, तो लगभग एक साल का आपका खर्चा आ जाएगा पंद्रह हज़ार के करीब। आप मान के चलिए आपका एक साल का खर्चा आ जाएगा सरकारी कॉलेज में। अगर यहीं पर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज की जो फीस होती है तो वो होती है इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये। लेकिन दोस्तों आप कॉलेज जाकर आप कॉलेज जाकर इसके बारे में बात कर सकते हैं तो आपका कम में भी हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आपसे यहाँ पर इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये ही लिए जाएँ। ये जब आप कॉलेज जाएंगे वहाँ बात करेंगे तो ये आपका कम में भी हो सकता है, इसमें मतलब कमी की जा सकती है इन पैसों में।
तो प्राइवेट का आप मान के चलिए, प्राइवेट कॉलेज में आपका इक्यावन हज़ार दो सौ पचास ये खर्चा प्लस थोड़ा बहुत आप और रख लीजिए तो आपका यहाँ पर पचपन हज़ार रुपये में ये फिनिश हो जाएगा, मतलब पचपन हज़ार रुपये में बीएड का फर्स्ट ईयर हो जाएगा। और दोस्तों अगर इसके सेकेंड ईयर की बात करें तो यहाँ पर सेकेंड ईयर में तीस हज़ार रुपये पड़ते हैं आप अगर प्राइवेट से करते हैं तो। यहाँ पर फर्स्ट ईयर में आपका हो जाएगा पचपन हज़ार रुपये लग जाएंगे और यहाँ पर तीस हज़ार रुपये पड़ता है सेकेंड ईयर में। और इसमें थोड़ा बहुत खर्चा रख लीजिए लगभग दो हज़ार, तो बत्तीस हज़ार में आपका ये सेकेंड ईयर कभी कंप्लीट हो जाएगा। अगर दोस्तों यहीं पर जो आपका सरकारी कॉलेज है अगर उसकी बात करें तो उसका आपका पंद्रह हज़ार रुपये में पूरा हो जाएगा विद प्रैक्टिकल, मतलब प्रैक्टिकल का खर्चा और वो सब मिला के तो ये आपका पंद्रह हज़ार में कंप्लीट हो जाएगा। और सत्तावन सौ पचास रुपये जो काउंसलिंग के होंगे वो भी इसी में ऐड होंगे।
अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इसकी जो स्कॉलरशिप है वो आखिर कितनी आती है। तो स्कॉलरशिप यहाँ पर नौ हज़ार रुपये एक साल के आते हैं। तो आपको यहाँ पर दो साल तक नौ नौ हज़ार यानी कि अट्ठारह हज़ार आपको बीएड के मतलब पूरा जब जो आपका बीएड होगा तो इसके अंतर्गत आपके कुल अट्ठारह हज़ार रुपये आएंगे, मतलब एक साल में आपके यहाँ पर नौ हज़ार रुपये आएंगे। अब आपकी ये स्कॉलरशिप हो गई। अब इसके बाद बात आती है आखिर काउंसलिंग फ़ीस कितनी होगी, तो वो मैंने आपको बता दी है, सत्तावन सौ पचास रुपये काउंसलिंग फ़ीस के पड़ने वाले हैं। जब आपकी काउंसलिंग होगी तो सत्तावन सौ पचास रुपये कटवाए जाएंगे। जहां भी आप काउंसलिंग करवाएंगे या अगर अपने आप काउंसलिंग करेंगे तो सत्तावन सौ पचास रुपये यहाँ पर लिए जाएंगे। इसके बाद अगर बात करें काउंसलिंग आपकी होगी तो काउंसलिंग में आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे, तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक अकाउंट होना चाहिए, बैंक अकाउंट। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपका ही अकाउंट हो, आपके मतलब मम्मी पापा या किसी का भी अकाउंट हो वो चलेगा, क्योंकि जो आप सत्तावन सौ पचास रुपये काउंसलिंग फ़ीस कटवाएंगे, अगर बाई चांस आपको जो सरकारी कॉलेज यानी गवर्नमेंट कॉलेज अगर आपको नहीं मिला तो बस सत्तावन सौ पचास रुपये उसी अकाउंट में आ जाएंगे। इसके आगे अगर बात करें तो इस अकाउंट का जो आपका ये अकाउंट होगा उसकी पासबुक की फ़ोटो कॉपी, पासबुक की फ़ोटो कॉपी आपके पास होनी चाहिए, जो कि काम आएगी जब आपके ये पैसे लौटेंगे। अगर बात करें काउंसलिंग में और क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, तो दोस्तों जब आप काउंसलिंग करवाएंगे तो जब आपने ऑनलाइन किया होगा तो वहाँ पे आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, तो रजिस्ट्रेशन नंबर और इसके अलावा पासवर्ड, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये दो चीज़ें हो गई। इसके आगे ईमेल आईडी भी ज़रूरत पड़ेगी। ईमेल आईडी इसलिए ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि जब आपने ऑनलाइन कराया होगा उसमें एक ईमेल आईडी लगी होगी और एक मोबाइल नंबर लगा होगा, तो ये दो चीज़ें अलग से ज़रूरत पड़ेंगी। तो जब आपकी काउंसलिंग होगी तो वहाँ पर एक ओटीपी आएगी, तो वो ओटीपी आएगी मतलब जब भी आपने इसका ऑनलाइन किया होगा तो उसी ईमेल आईडी पर आएगी जो आपने उसमें डाली होगी और उसी मोबाइल नंबर पर जाएगी। तो ये दो जगह ओटीपी जाएगी। इसके में मतलब आपका एक चीज़ का पता होना बहुत ज़रूरी है, या मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी। अब दोस्तों बात करते हैं आपकी जो काउंसलिंग होगी वो कैसे होगी। तो आपकी जो काउंसलिंग होगी उसके यहाँ पर टोटल तीन राउंड होंगे। जो पहला राउंड होगा उसे बोलते हैं फर्स्ट काउंसलिंग, सेकेंड राउंड होगा उसे बोलते हैं पूल काउंसलिंग, अगर यहाँ पर थर्ड राउंड की बात करें उसे बोलते हैं डायरेक्ट एडमिशन। डायरेक्ट एडमिशन में ये होता है आपका प्राइवेट कॉलेज से किया जाएगा। अगर फर्स्ट काउंसलिंग की बात करें तो यहाँ पर टोटल चार फेज होंगे, तो टोटल चार फेज में ये काउंसलिंग होगी। और इसका जो फर्स्ट फेज होगा आपका उसमें मतलब हायर रैंक वाले बुलाए जाएंगे, मतलब जिनकी रैंक ज़्यादा होगी उन्हें यहाँ पर रैंक वाइज बुलाए जाएंगे। फिर उसके बाद जो आपका सेकंड फेज होगा तो सेकंड फेज में उसके बाद वालों को चांस मिलेगा, उससे कुछ कम जिनकी रैंक होगी उसकी। इसी तरह से थर्ड फेज, इसी तरह से फोर्थ फेज में यहाँ पर चांस मिलेगा। अगर इनमें किसी का नहीं आ पाता है तो इसके बाद होती है पूल काउंसलिंग, और अगर पूल काउंसलिंग में भी नहीं आ पाता है तो उसके बाद होती है डायरेक्ट एडमिशन। तो डायरेक्ट एडमिशन पूल काउंसलिंग के बाद होता है। अगर पूल काउंसलिंग की बात करें तो प्रोसेस सेम वही होता है जो फर्स्ट काउंसलिंग में होता है और वही यहाँ पर पूल काउंसलिंग में होता है।
इसके आगे यहाँ पर जो डायरेक्ट एडमिशन कर लिया जाता है अगर किसी का पूल काउंसलिंग में नहीं होता है, और डायरेक्ट एडमिशन केवल उसी का होता है जिसने बीएड में परीक्षा दी होती है। इसके बाद दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं काउंसलिंग के बाद आपके जो डॉक्यूमेंट काम करेंगे, मतलब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो वो सबसे पहले print out of the provisional allotment, मतलब जब आपकी काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग हो जाएगी तो उसके बाद आपको यहाँ पर अलॉटमेंट कम कंफर्मेशन लेटर दिया जाएगा, मतलब वो आपको मिल जाएगा, वो यहाँ पर लगने वाला है, उसका प्रिंट आउट लगेगा। Copy of application form, admit card and score card, तो ये तीन चीज़ों की यहाँ पर कॉपी लगने वाली है। और इसके आगे proof of date of birth, मतलब डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ लगने वाला है यहाँ पर, और प्रूफ के तौर पर यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट हो गई। All marksheet, all marksheet में यहाँ पर आपकी टेंथ की तो प्रूफ के तौर पर हो गई, डीओबी की। अगर इसके बाद बात करें तो यहाँ पर ट्वेल्थ की लगेगी और इसके आगे आप ग्रेजुएशन की लगाएंगे। अगर आगे बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी, सब कैटेगरी, और यहाँ पर जो है ये टोटल मार्कशीट लगने वाली हैं। और इसके आगे original photo ID issued by government, तो मतलब यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड भी लगा सकते हैं। अगर इसके आगे बात करें तो टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, तो यहाँ पर केवल दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगने वाले हैं। और यहाँ पर है copies of all fees receipts, तो यहाँ पर जो आप फीस जमा करेंगे उसकी जो आपको कॉपी मिलेगी, मतलब वहाँ पर आपको एक स्लिप दी जाएगी, तो उसकी यहाँ पर आपको कॉपी लगानी होगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care. और हाँ, आपको एक बात और बता दूं दोस्तों, इस चैनल पर यूपी बीएड 2022 की भी बेहतर तैयारी कराई जाएगी, साथ साथ टेट, सुपर टेट इनकी भी बेहतर तैयारी कराई जाएगी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।